नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Astrologer Sachin Sikka. केतु को रहस्यमयी ग्रह कहा जाता है। केतु एक आदमी को सांसारिक मोह माया से हटाकर ईश्वर की शरण में ले जाते हैं। केतु हमें अपने पूर्व जन्म के कर्मों का एहसास भी कराते हैं। यदि केतु शुभ ग्रह के साथ हो, शुभ ग्रह की दृष्टि हो, तो केतु शुभ और बढ़िया रिजल्ट देते हैं और शुभ काम कराते हैं। यही केतु मंगल और शनि के साथ में हो तो पिशाच दोष और अंगारक दोष का निर्माण करता है, क्रोध देता है। केतु विच्छेदन का ग्रह है, यानी कि रिश्तों में दूरी लेकर आता है, दो लोगों की रिश्तों को खराब कर देता है, चाहे वो कोई भी रिश्ता क्यों ना हो, चाहे वो पति पत्नी का हो, प्रेमी प्रेमिका का हो या पार्टनरशिप का हो। केतु धर्म प्रधान भी है, केतु कर्म प्रधान भी है। केतु 30 अक्टूबर से राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और ये ग्रह हमेशा वक्री रहता है। केतु वैसे पांचवी, सातवीं और नवीं दृष्टि से दूसरे भाव को और दूसरे ग्रह को देखते हैं, पर कुछ विद्वान इनकी सिर्फ सातवीं दृष्टि ही मानते हैं। राहु केतु के पास किसी भी राशि का स्वामित्व तो नहीं है। केतु वृश्चिक राशि में उच्च का हो जाता है और मिथुन में नीच माना जाता है। केतु के मित्र ग्रह हैं बुध, शनि और शुक्र। शत्रु ग्रह हैं सूर्य, चंद्रमा, मंगल। रत्न है लहसुनिया, धातु है चांदी, भगवान भैरव और इनके देवता हैं और इनके गुरु हैं देवगुरु बृहस्पति। तत्व है अग्नि, दिन है मंगलवार और दिखता कैसा है केतु? धुएं के समान। केतु जब शुभ होता है तो व्यक्ति को गुणवान बनाता है, आध्यात्मिक बनाता है, बुद्धिमान बनाता है, धर्म कर्म के मार्ग पर चलाता है, आपका काम का झंडा लहराता है, आप बुद्धि से सभी काम करके सभी का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। अच्छा केतु पिछले जन्मों के फलों को भी दिखाता है, आपको जन्म मरण के चक्रों से मुक्त कराकर मोक्ष की प्राप्ति भी करवाता है, आध्यात्मिक क्षेत्र में उपलब्धियां ही उपलब्धियां दिलाता है। अच्छा केतु छात्र छात्राओं को सीखने का मौका देता है, पढ़ने का मौका देता है। बुरा केतु संघर्ष लाता है, बुरा केतु पढ़ाई लिखाई को खराब करता है, बुरा केतु नास्तिक भी बनाता है, बुरा केतु दुर्घटना भी कराता है, बुरा केतु नौकरी व्यापार में विलंब या देरी भी कराता है और मान सम्मान में भी कमी लेकर आता है। वैवाहिक जीवन में कलह की भी शुरुआत खराब केतु से हो जाती है। तो केतु ग्रह का मजबूत होना आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। ये वीडियो है कि 30 अक्टूबर से जब केतु कन्या राशि में जाएंगे तो आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। आप अपनी राशि के बारे में सुनिए पूरा ध्यान से। अब बात करते हैं आपकी राशि की। यह जानकारी चंद्र राशि से आधारित होगी। आप इसे चंद्र राशि या नाम राशि से देखकर अपने आने वाले भविष्य को जान सकते हैं। तो चलिए शुभारंभ करते हैं अब आपकी राशि से कि अब आपकी राशि के ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। अब कुंभ राशि वालों के लिए केतु अपने मनपसंद घर अष्टम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। यह घर रहस्य का है। केतु एक रहस्यमयी ग्रह है। केतु को यहाँ पर अच्छा लगता है। इस घर में जब भी केतु जाता है तो उसे अच्छा लगता है, उसे आ, कह सकते हैं शांति महसूस होती है, सुकून महसूस होता है।
आठवां घर कुआँ है, आठवां घर जो है मोक्ष त्रिकोण है। काल पुरुष की कुंडली में आठवें घर में वृश्चिक राशि आती है, जहाँ पर केतु उच्च के बारे जाते हैं, यानी वृश्चिक राशि केतु की उच्च राशि हुई। तो आपको यहाँ पर केतु ध्यान, समाधि, योग, धर्म के कामों में आगे ले जाएगा, धर्म में विश्वास को बढ़ाएगा, आप बढ़िया रिसर्च कर पाएंगे, शोध कर पाएंगे। कुआं क्या है? कुआं एक पाताल है, तो किसी भी चीज के अंदर जो भेद छुपा है उसको निकाल कर बाहर लेकर आना, उसके रहस्यों को उजागर करना, आप एक खोजी व्यक्ति बन सकते हैं, आप कोई डिटेक्टिव हो सकते हैं, वो भी कुछ ना कुछ खोजता है। आप वैज्ञानिक हो सकते हैं, आप किसी चीज़ में पीएचडी कर सकते हैं, किसी चीज़ में बेहतरीन रिसर्च कर सकते हैं। कोई भी चीज़ हो, आप अपनी फील्ड में किसी भी ऐसे डिपार्टमेंट में हैं जहाँ पर रिसर्च करनी होती है कि ये काम कैसे होगा, कैसे नहीं होगा, उन सभी कामों में आप कुंभ राशि वालों को ज़बरदस्त फायदा होगा। दुनियादारी के कामों में आप आएंगे तो तरक्की कम होगी। देखिए, दो तरीके के काम होते हैं दुनियादारी के, कि घर का आटा ले आओ, सब्जी ले आओ, इससे मिल लो, उससे मिल लो। अगर आप ऐसा कोई व्यवहारिक काम करेंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा केतु अच्छा नहीं करेंगे, या कह सकते हैं तरक्की कम होगी। नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करें। अब बच्चे हैं, अब बच्चे सवाल के नए तरीके एक्सप्लोर करें कि इसका उत्तर कैसे लिखा जा सकता है। बच्चे पढ़ाई के नए तरीके एक्सप्लोर करें कि हम कैसे अपनी शिक्षा को बढ़ा सकते हैं। प्रेमी प्रेमिका हैं तो वो एक्सप्लोर करें कि हम कैसे इम्प्रेस कर सकते हैं अपने साथी को। कोई नया तरीका ढूंढिए, एक्सप्लोर करिए, अपने आप को और बढ़ाइए, पुराने ढर्रों पर नहीं चलिए, समझ रहे हैं? पुराने ढर्रे नहीं। आप नौकरी कर रहे हैं तो उसमें कैसे आप अपनी कार्य क्षमता को बढ़ा सकते हैं, व्यापार में कैसे आप लोगों को अपनी तरफ खींच सकते हैं कुछ नया करके, कुछ अपने जो गुण हैं नौकरी व्यापार में पढ़ाई में निकाल कर कैसे आप प्यार मोहब्बत में नए नए शब्दों का प्रयोग करके अपने साथी को खुश कर सकते हैं। एक्सप्लोर चीज़ों को बढ़ाइए, इन्हेंस करिए, जो आपके अंदर चीज़ें हैं उसको निकालिए, तभी आपके लिए बढ़िया होगा। ढर्रे पे बस चलिए, दाल रोटी खाने से काम नहीं चलेगा। यही जो दाल है, जो दाल आप अपने घर में बनाते हैं, एक कटोरी उसकी कीमत दस रुपये होती है, बीस रुपये होती है, तीस रुपये होती है। यही दाल किसी अच्छे रेस्टोरेंट में बिकती है तो क्या करते हैं, थोड़ा सा उसमें धनिया डाला, थोड़ा सा सजा दिया, थोड़ा सा लाने का तरीका हो गया। यही तो एक चीज़ आप उसी तभी तो आकर्षित होते हैं, तभी वो बीस तीस रुपये वाली दाल पाँच सौ रुपये में खा के आते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको निकालनी पड़ेगी, अपने अंदर से क्वालिटी को निकालना पड़ेगा, तो आपके लिए ये गोचर ये अगले 18 महीने 2023, 24, 25 शानदार हो जाएंगे केतु की असीम कृपा से। देखिए, समझते जाइएगा तभी आपको मजा आएगा। आठवां गृहस्थ, आठवां घर जो होता है वो गृहस्थ की किल्ली है।
सातवां घर हमारा वैवाहिक जीवन गृहस्थ है, तो आठवां घर गृहस्थ की किल्ली है। तो अगर केतु यहाँ पर खराब हुआ तो पति पत्नी के बीच में या जीवन साथी की सेहत में दिक्कत हो सकती है या कोई बड़ा खतरा पैदा हो सकता है सेहत को लेकर या रिश्तों को लेकर, कोई बखेड़ा भी खड़ा हो सकता है। तो केतु को बिल्कुल भी खराब करने की कोशिश मत करिएगा। बेटी को तकलीफ हो सकती है आपकी, अगर केतु खराब हुआ तो, आपकी जन्म कुंडली में खराब हुआ तो भी बेटी को तकलीफ हो सकती है, बेटा देर से पैदा होगा। केतु बेटे का भी कारक ग्रह है। आप चाहते हैं कि आपकी पहली या द्वितीय संतान पुत्र हो तो उसमें कोई ना कोई दिक्कत आ सकती है 2023, 24, 25 में। खराब केतु बेटे के जन्म को देर से दिखाता है या कोई ना कोई प्रॉब्लम दे देता है या जीवन में उथल पुथल दिखा देता है। आपके पैर में कोई तकलीफ होने लगे, आपकी किडनी में कोई तकलीफ होने लगे तो संभल जाएं, समझ जाएं कि केतु खराब हो चुका है। महिला की कुंडली में केतु अगर अष्टम भाव में हो तो विवाह से पहले पति की अच्छी सेहत के लिए पूजा पाठ करा लेना चाहिए। और अगर अब मैं यही कहूंगा कि अगर किसी का भी अष्टम भाव में केतु है और आप कुंभ राशि के हैं और आपकी गोचर कुंडली में तो है ही, आपकी वर्षफल की कुंडली में भी आ गया और आपकी लग्न कुंडली में भी है, तो जिससे भी आप शादी करने जा रहे हैं, लड़का लड़की की सुरक्षा के लिए पूजा पाठ करा ले और लड़की लड़के की सुरक्षा के लिए पूजा पाठ करा ले तो बेहतर रहेगा। ऐसा समझ लें कि किसी को भी दोनों पक्षों को कष्ट नहीं आना चाहिए, ना महिला को ना पुरुष को। केतु मजबूत होगा तो बुरे प्रभाव नहीं पड़ेंगे। वाहन इत्यादि खराब हो, बार बार चोट लगे, बार बार वाहन खराब हो रहा है तो समझ लें केतु खराब है। बार बार अलग अलग तरीकों से बीमारी आए, पत्नी की सेहत खराब हो, घर में कलह कलेश हो, या उस वक्त अपनों का साथ ना मिले जब आपको सबसे ज्यादा जरूरत हो, तो समझ लीजिए केतु बिगड़ चुका है। बिजली का करंट लगे, करंट से नुकसान हो, आपके घर में किसी महिला की प्री मैच्योर डिलीवरी डिलीवरी हो जाए या कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाएं डिलीवरी के वक्त, तो दिक्कत है। तो इसका मतलब है कि केतु खराब हो चुका है। अब उपाय क्या करने हैं? काले सफेद कंबल का दान दें, हनुमान जी की पूजा करें, केसर का टीका माथे पर लगाएं। गुप्त रोग हो सकता है, गुप्तांग मतलब गुप्त रोग हो सकता है, गुप्तांग में कोई कष्ट हो सकता है, रसौली, हर्निया जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है, पेशाब के रोग, पथरी के रोग भी हो सकते हैं, ऑपरेशन भी हो सकता है। जिसके भी केतु बुरे प्रभाव में हैं उनको ये रोग ये परेशान कर सकते हैं। अगर आपको केतु के अशुभ प्रभावों से बचना है तो जो उपाय बताए हैं उन उपायों को करिए और आप आगे बढ़िए। तो केतु अगर अष्टम भाव में अच्छे हुए तो आपको माला माल जरूर कर देंगे, और अगर केतु अष्टम भाव में बुरे हुए तो दिक्कतें भी दे देंगे। तो जो उपाय बताए इन उपायों को जरूर करिएगा। रोग परेशानी दे सकते हैं, तो केतु को अच्छा बना के रखिए, फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप राजा बाबू बन जाएंगे, आपको जीवन का हर सुख मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर बात यह हुई कि केतु को हमें शुभ बनाकर रखना है, केतु का शुभ नहीं बनाना है। आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में केतु किसी भी तरीके से खराब है तो उसको सुधारने के लिए हम आपको उपाय बताएंगे आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से, और आप तरक्की पा जाएंगे अपने बिगड़े हुए केतु को और अन्य ग्रहों को सुधार कर। तो मिलाइए फोन और अभी जांच कराइए अपनी जन्म कुंडली की, ताकि आपको केतु या अन्य ग्रह के अशुभ प्रभाव कभी ना मिले। हरिओम, नमस्कार।